दोस्तों, जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी कल 12 फरवरी यानी कि सोमवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे हमको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखना ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट टाइम दोस्तों मार्केट फ्लैट खुली और खुलने के बाद मार्केट ने रिकवरी दिखाना शुरू किया और एक अच्छा प्राइस एक्शन भी बना। हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था पैंतालीस हजार दो सौ के ऊपर अगर निकलती है तो पैंतालीस हजार पांच सौ का हमको टारगेट मिल सकता है, लेकिन हम बुलिश नहीं थे मार्केट में क्योंकि निफ्टी थोड़ी सी वीक हमको दिख रही थी और इतनी गिरावट में बाइंग साइड जाने का मैं थोड़ा सा होल्ड कर रहा था। मैं सोच रहा था कि एक अगर पॉजिटिव क्लोजिंग आ गई उसके बाद हम बाइंग साइड का प्लान कर सकते हैं। निफ्टी थोड़ा सा वीक थी, ब्रेकडाउन जरूर फेंक दिया था, लेकिन पॉइंट निफ्टी ने दिए थे डाउन साइड भी, और मैंने पेपर ट्रेड करने के लिए भी निफ्टी का शायद पुट साइड का स्टडी दिया था जिसमें हमको तीस बत्तीस पॉइंट देखने को भी मिले। खैर वो तो दोस्तों कोई कॉल टिप्स नहीं होती है, पेपर ट्रेड करने के लिए स्टडी होती है, वो मैं आपको दिखाऊंगा कौन सी थी। हालांकि सुबह के व्यू में हमने ये भी डिस्कस किया था कि मार्केट नीचे से रिकवर कर सकती है, लेकिन वो सपोर्ट के आसपास से रिकवर कर सकती है, यानी कि यहां से यहां से रिकवर कर जाएगी खुलने के बाद, ये हमने डिस्कस नहीं किया था। अब कल का दोस्तों कहां पे मोमेंटम हो सकता है, दो दिन बाद मार्केट खुलेगी, क्या ये तेजी जारी रह सकती है? देखिए सिंपल सा एनालिसिस रखना है दोस्तों कल का। आपके सामने बैंक निफ्टी एक प्राइस एक्शन बनाते हुए दिख रही है। आप अगर ध्यान से देखोगे तो आपके सामने दो स्विंग है, एक स्विंग है पैंतालीस हजार चार सौ के नीचे और दूसरा स्विंग है पैंतालीस हजार दो सौ या फिर सौ के नीचे। तो ये जो स्विंग है ये प्राइस एक्शन दिखा रहे हैं अपर साइड का और क्लोजिंग आई है पैंतालीस हजार छह सौ चौंतीस पे। तो अगर दोस्तों बैंक निफ्टी फ्लैट खुलती है या फिर पैंतालीस हजार पांच सौ यानी कि ये जो ब्रेकआउट लेवल था इसके ऊपर अगर कहीं पे भी खुलती है, खुलने के बाद ये आज का अगर हाई ब्रेक करती है यानी कि पैंतालीस हजार सात सौ, पैंतालीस हजार छह सौ साठ, सत्तर ये लेवल अगर ब्रेकआउट करती है, स्विंग बनाते तो बहुत बढ़िया, वरना ब्रेकआउट के बाद दोस्तों एक हमको छियालीस हजार का भी मोमेंटम देखने को मिल सकता है। मैं पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। अब आप थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, कई बार होता क्या है, बैंक निफ्टी फ्लैट खुल के थोड़ा सा नीचे आना शुरू हो जाएगी, लेकिन बहुत सारे लोग ना इसमें फिर नेगेटिव हो जाएंगे। दोस्तों नेगेटिव तब तक नहीं होना है जब तक ये पैंतालीस हजार चार सौ के नीचे कोई प्राइस एक्शन ना बनाना शुरू कर दे। कहने का मतलब ये है जो ये प्राइस एक्शन कंटिन्यू चल रहा है इसका अगर कंप्लीट आप स्ट्रक्चर देखोगे तो ये इस तरीके से बनेगा। अगर आप ध्यान से देख रहे हो, समझ पा रहे हो तो आपको समझ में आएगा। ये जो स्ट्रक्चर है वो इस तरीके से बनेगा, यानी कि जो पैंतालीस हजार पांच सौ का लेवल है ये एक अगला स्विंग बनने की तैयारी हो सकती है। तो यहां पे अगर फ्लैट खुल के या गैप अप खुल के हल्का सा नीचे आना शुरू हो जाए तो इस पॉइंट से हमको एक अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। अगर कोई बुलिश कैंडल बनती है यहाँ पे और उसका अगर हाई ब्रेक होता है तो हमको यहाँ से एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है।
सेलिंग की अपॉर्चुनिटी दोस्तों तभी मिलेगी जब बैंक निफ्टी फ्लैट खुले या फिर गैप डाउन खुल जाए और 400 के नीचे और इस स्विंग के नीचे ऐसा कोई प्राइस एक्शन बनाना शुरू कर दे। अगर फ्लैट खुलती है, गैप डाउन खुलती है, 45,400 के नीचे कोई ऐसा रीटेस्ट या फिर ऐसा स्विंग बनाती है, तो ये जो अप ट्रेंड चला है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में पूरा दिन ये स्विंग बने हैं, ये टूटना जैसे ही शुरू होंगे तो पहला स्विंग टूटते ही दूसरे स्विंग का टारगेट हमको मिल सकता है। तो 400 के नीचे निकले। देखिए एक चीज और ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोग लेवल ब्रेक होते ही पुट साइड जाने का कोशिश करते हैं, फिर लेवल ब्रेक होते ही कॉल साइड जाने का कोशिश करते हैं। ऐसा मत कीजिए, मार्केट को थोड़ा सा सेटल होने दीजिए, क्योंकि आप अकेले नहीं हो जिसको ये स्विंग ब्रेक होता हुआ दिख रहा है, बहुत सारे लोगों को दिख रहा है। कंफर्मेशन तभी मिलती है जब ब्रेकडाउन के साथ कोई ऐसा प्राइस एक्शन बन जाए। जैसे बैंक निफ्टी में अगर आप अपर साइड देखोगे, बहुत अच्छा दोस्तों प्राइस एक्शन बना, हालांकि बीच बीच में आधा एक घंटा मार्केट साइडवेज जरूर रही, यहाँ पे रही, यहाँ पे रही, लेकिन कहीं ना कहीं मार्केट ने लास्ट स्विंग को ब्रेक नहीं किया और एक अच्छा अपसाइड मोमेंटम दिया। ऐसा ही दोस्तों अगर डाउनसाइड मोमेंटम मिलता है 45,400 के नीचे, तो ही हम 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के वापस से 45,000 या फिर 45,200 के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लान कर सकते हैं 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के। अगर दोस्तों गैप अप खुल गई, मान लीजिए सीधा बैंक निफ्टी 45,800 के आसपास यहाँ इस रेंज में खुल गई, तो फिर एक हल्का सा जो रेजिस्टेंस आएगा, हल्का तो नहीं है, ठीक ठाक बोल सकते हैं। ऑप्शन चेन में भी आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट बहुत ज्यादा मिलेगा, क्योंकि ये एक साइकोलॉजिकल लेवल है, प्लस ये एक राउंड लेवल है। तो एक चीज ध्यान से सुनिएगा, अगर गैप अप खुलती है और अपसाइड जाना शुरू करती है तो 46,000 को ये टच करके थोड़ा सा एक डाउनसाइड मोमेंटम दे सकती है, ज्यादा नहीं कह सकता हूं मैं, हाँ थोड़ा सा दे सकती है, हो सकता है ये गैप को भर के फिर से अगर दिन का हाई ब्रेक करती है तो ही दोस्तों हम 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के छियालीस हज़ार दो सौ पचास, दो सौ साठ इस टारगेट के लिए हम कॉल साइड प्लान कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको लगे कि मार्केट गैप अप खुली है, पहली कैंडल ज़्यादा बड़ी बन गई है और फिर उसको ब्रेक नहीं कर पा रही है उसके हाई और लो को, मार्केट लो ब्रेक करने का तो मतलब ही नहीं है दोस्तों, क्योंकि फिर तो पुट साइड कैसे जाएंगे, क्योंकि नीचे फिर ये सपोर्ट का काम कर सकता है। अगर हाई भी ब्रेक ना कर पाए, इसके बीच में अगर मार्केट रहे तो ट्रेड मत करना, क्योंकि फिर ये एक दिन इस रेंज में मार्केट को क्लोज कर सकते हैं या फिर एक दिन ही यहाँ पे मार्केट को क्लोज कर सकते हैं बिना मोमेंटम दिए, और फिर अगले दिन हम थोड़ा सा बाइंग अपॉर्चुनिटी प्लान कर सकते हैं थोड़े से बड़े टारगेट के लिए, क्योंकि मार्केट में जो स्पेस है, पहला स्पेस 46,000 तक का है और उसके बाद जो स्पेस है वो छियालीस हज़ार तीन सौ, दो सौ पचास तक का है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, अगर आपको लगे कि मोमेंटम जा चुका है आज से, चाहे वो गैप अप खुल के या फिर एकदम से फास्ट मोमेंटम करके जाए, तो फिर आप थोड़ा सा पोज कीजिएगा एक दिन के लिए, हम अगले दिन थोड़े से बड़े टारगेट के लिए भी प्लान कर सकते हैं, क्योंकि फिर ये जो बाइंग मोमेंटम है कंटिन्यू हो जाएगा और ये कंफर्मेशन भी हो जाएगा। अगर आप निफ्टी का देखोगे दोस्तों, निफ्टी में ध्यान से देखिएगा, निफ्टी में हमने ये लेवल मार्क किया था जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ का लेवल था, छह सौ अस्सी का लेवल था। और इसके बाद अगर ब्रेकडाउन होता है तो हमारा टारगेट इक्कीस हज़ार पाँच सौ पचास या फिर पाँच सौ बीस का था और पहला टारगेट इक्कीस हज़ार छह सौ जो कि राउंड लेवल का था। 600 तक तो नहीं आई, 630 तक या फिर 625 तक ही आई थी। और इसी ब्रेकडाउन पे जब ये यहाँ पे ब्रेकडाउन हो रहा था तब मैंने पुट साइड का एक पेपर ट्रेड आपको स्टडी दिया था, जिस अगर मैं आपको दिखाऊं सुबह का व्यू अगर आप पढ़ोगे तो मार्केट फ्लैट ओपन हो रही है, अभी तक का डेटा फ्लैट बना हो, अगर खुलकर लो ब्रेक करे या रीटेस्ट करे तो नीचे सपोर्ट तक मूव आ सकता है। नीचे सपोर्ट भी स्ट्रॉन्ग है, वहां तक गई तो वापस रिकवरी कर सकती है, ठीक है। और फिर ये बाइंग सेलिंग एरिया भी मैंने पोस्ट की थी और फिर ये स्टडी भी पोस्ट की, बल्कि पूरा इंतजार करके साढ़े दस के बाद बाद मैंने, जिसमें 135 का मेरे ख्याल से टारगेट के आसपास हमने कैलकुलेट किया था, 131-32 का शायद इसने हाई भी लगाया था। तो ये कोई कॉल टिप्स नहीं है भाई, इसको आप कॉल टिप्स ना समझना, ये पेपर ट्रेड करने के लिए स्टडी होती है, कोई रियल ट्रेड ना करे इसमें, मैं हमेशा बोलता आया हूँ। और ये ना ही कोई कॉल टिप्स का ग्रुप है और ना ही ये पेड ग्रुप है। हाँ, मार्केट में डेटा कैसा बना हुआ है, सुबह का व्यू क्या है, बाइंग सेलिंग एरिया के जो मेरे से बन पड़ता है लाइव मार्केट में मैं पोस्ट करने की कोशिश करता हूं ताकि लोगों की हेल्प हो जाए और मेरे साथ जो वीडियो देखते हैं वो लोग अपना व्यू मैच कर सके। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों ओरिजिनल चैनल का लिंक मिलेगा, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन अगर आप सर्च करोगे तो बहुत सारे फ्रॉड चैनल हैं इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल हैं, उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे 3-4 गुना दिख जाएंगे, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर, उनकी पोस्ट पर इतने व्यूज नहीं मिलेंगे 50,000, 60,000, 57,000, क्योंकि वो फेक सब्सक्राइबर है। लिंक से ही ज्वाइन करें अगर सीखने आना। भाई कॉल टिप्स के लिए कोई भी हाथ जोड़कर विनती है, कॉल टिप्स के लिए कोई भी ना आए ग्रुप में, कॉल टिप्स नहीं मिलती हैं भाई, और ना ही ऐसे मैसेज करें। ना मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मैं इंस्टाग्राम पे वगैरह वगैरह किसी को मैसेज करता हूँ। प्लीज़ कॉल टिप्स के लिए मेरे नाम से किसी को पैसे ना दें, अपने साथ फ्रॉड होने से भाई बचाएं, ठीक है। अब निफ्टी का देखिए, निफ्टी में दोस्तों ये जो सपोर्ट था ये टेस्ट हो चुका है, ध्यान से सुनिएगा, ये जो सपोर्ट है ये टेस्ट हो चुका है। निफ्टी में हम पुट साइड कब जा सकते हैं, जब ये वापस 700 के नीचे कोई प्राइस एक्शन बना दे। हमने अगर यहाँ पे आपने ध्यान से देखा हो, ये अगर ये ऐसे कंटिन्यू करती तो हमको और बड़ा टारगेट मिल सकता था। ब्रेकडाउन यहाँ तक जरूर आया, ये मैंने चार्ट थोड़ा सा छोटा किया वरना आपको दिख जाएगा, ठीक ठाक ब्रेकडाउन था, लेकिन इसको हम अच्छा ब्रेकडाउन नहीं बोल सकते, फेक ब्रेकडाउन नहीं था। जो लोग पोजीशन को होल्ड करके बैठे रहते हैं, स्टॉप लॉस को ट्रेल नहीं करते, उन लोगों को ये ऐसा ब्रेकडाउन ट्रैप कर देता है, और जो लोग नॉर्मल पॉइंट लेके निकलते हैं उनको प्रॉफिट हो जाता है। लेकिन जब बैंक निफ्टी ने सपोर्ट किया तो निफ्टी ने भी रिकवर करना शुरू किया और क्लोजिंग आई है निफ्टी की 21,782 पे। अब देखिए अगला रेजिस्टेंस कहां पे है, इक्कीस हज़ार आठ सौ पे, सॉरी इक्कीस हज़ार नौ सौ के आसपास अगला रेजिस्टेंस है, और मूविंग एवरेज का ब्रेकआउट भी हो जाएगा 21,800 के ऊपर। तो अगर बैंक, अगर निफ्टी दोस्तों फ्लैट खुलती है, हल्का फुल्का गैप डाउन खुलती है और ये फिर से ब्रेक करती है इस लेवल को और एक अच्छा सा स्विंग बना देती है, चाहे वो 5 मिनट में बने, तो हम 20-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के या फिर 15-20 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के 21,900 तक हम टारगेट प्लान कर सकते हैं, 21,880 तक प्लान कर सकते हैं।
कॉल साइड। और पुट साइड तब जाएंगे भाई जब ये वापस से इस लेवल को ब्रेक करेगी, यानी कि वापस से 680 के लेवल को अगर ब्रेक डाउन करती है तो ये लेवल दोस्तों टेस्ट हो चुका है। अगर फ्लैट खुले, गैप डाउन खुले, 21,680 के नीचे निकल के अगर कोई स्विंग बना देती है, अच्छा सा प्राइस एक्शन बनता है, क्योंकि भाई जब तक आप स्विंग पे काम नहीं करोगे ऐसी मार्केट में जो ऐसी पिछले जो खासकर पिछले दो हफ्ते तीन हफ्ते से चल रही है, बजट के बाद की मैं बात कर रहा हूँ, तो फिर बहुत सारी जगह पे मार्केट अगर आप ध्यान से देखोगे तो ट्रैप कर रही है, बहुत ज़्यादा नेगेटिव क्लोजिंग देती है और अगले दिन रिकवर कर जाती है, और ऐसे पॉइंट से रिकवर करती है जो किसी ने सोचा ही नहीं होगा, और डेटा भले ही नेगेटिव बना हुआ तब भी रिकवर कर जाती है। तो ये एक तरीके से ट्रैप चला, तो डबल कंफर्मेशन ऐसे समय में बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो अगर फ्लैट खुले, गैप डाउन खुले, इस तरीके का कोई स्विंग बनता है, 680 के नीचे फिर से निकलना शुरू करती है, या फिर छः सौ सत्तर साठ के नीचे निकलना शुरू करती है, तो 15-20 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। अगर दोस्तों गैप अप खुल गई 850 के आसपास, हल्का फुल्का अगर गैप अप खुलती है तो थोड़ा सा एकदम से मत घुसना, थोड़ा सा नीचे आके अगर ये फिर से दिन का हाई ब्रेक करे गैप फिल करके, तो हमको एक अच्छा मोमेंटम मिल सकता है 900 950 तक। मैं दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। और अगर बहुत बड़ा गैप अप खुल के बड़ी कैंडल बना देती है पहली, तो फिर दोस्तों इस रेंज में मार्केट फंस सकती है, फिर ट्रेड करना अच्छा नहीं होगा क्योंकि मार्केट आपको दिन भर ट्रैप कर सकती है। हाँ, अगर गैप अप खुल के और धीरे धीरे मूव करके, चाहे वो साइडवेज मूव करे, यहाँ पे अगर क्लोजिंग दे देती है 22,000 के आसपास, तो अगले दिन के लिए हम थोड़ा सा बड़े टारगेट के लिए प्लान कर सकते हैं पॉजिटिव क्लोजिंग मान के। कई बार दोस्तों होता क्या है, मार्केट आपको बुलिश भी दिखेगी, मोमेंटम इतना स्लो होता है कि प्रीमियम नहीं बढ़ते हैं। ऑप्शन बायर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है। और अगर ऑप्शन चेन में दोस्तों आप देखोगे निफ्टी के ऑप्शन चेन में, इसमें भी आपको यही दिखेगा 21,800 का लेवल, स्पॉट प्राइजेस तिहत्तर हज़ार बैठे मंदी वाले, इक्यावन हज़ार बैठे तेजी वाले। इतना कुछ खास ओपन इंटरेस्ट है नहीं, सीधा ओपन इंटरेस्ट जाके 22,000 के लेवल पर है। तो 800 820 के ऊपर निकल के अगर कोई ऐसा स्विंग बना देती है तो हमको 900, 950, 22,000 के भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं। डाउन साइड की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों 700 के नीचे देखिए चौंसठ हज़ार सात सौ के नीचे बैठे हैं, तो 700 से 800 के बीच में तो छेड़ना मत मार्केट को। 700 के नीचे 680 के नीचे निकलना शुरू करती है तो अगर आप ध्यान से देखोगे चार्ट में भी 21,500 सपोर्ट है और यहाँ ऑप्शन चेन में भी 21,500 पर भी लाख के आसपास का ओआई है तेजी वालों का। तो एक टारगेट खुला हो जाएगा थोड़ा सा बड़े वाला अगर कोई अच्छा सा प्राइस एक्शन डाउन साइड बनता है तो। लेकिन 10 बजे के बाद भाई ऑप्शन चेन को हम देखते हैं, पहले नहीं देखेंगे क्योंकि मार्केट ट्रैप कर देती है, पहले तो पोजीशन बन जाती है, सेटल हो जाती है मार्केट, उसके बाद ही प्लान करेंगे, ठीक है। अब देखिए एक प्रीमियम का ये लफड़ा भी चला हुआ है। अगर आप कल देखोगे कॉल साइड के जो प्रीमियम थे कितने माइनस हैं और ये सॉरी पुट साइड के प्रीमियम कितने माइनस हैं और कॉल साइड के कितने बड़े हैं भाई। अगर आप सपोर्ट प्राइस पर भी चेक करोगे 538 पॉइंट माइनस हैं, ठीक है, और बढ़े कितने हैं 238।
पॉइंट, मतलब सीधा सीधा 300 पॉइंट का घपला तो भाई यहीं पे है। ये ऑप्शन ग्रीक्स का आईवी का कमाल है भाई, और पोजीशन भी बहुत ज़्यादा कटी है, इस वजह से शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिली। अगर ऐसी शॉर्ट कवरिंग आएगी तो ये लोग जब ट्रैप होना शुरू होंगे तब आएगी, यानी कि पैंतालीस हज़ार सात सौ आठ सौ इसके ऊपर अगर निकल के कोई स्विंग बनाती है तो छियालीस हज़ार बहुत नज़दीक है, टेस्ट हो सकता है। छियालीस हज़ार स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी है, दो लाख बहत्तर हज़ार मंदड़िए बैठे हैं। और अगर तेजी वाले देखोगे तो पैंतालीस हज़ार पाँच सौ पर ही एक लाख का ओपन इंटरेस्ट है, इसके नीचे फिर नहीं, इसके नीचे सीधा कहाँ पे है, पैंतालीस हज़ार पे है। तो पैंतालीस हज़ार पाँच सौ सपोर्ट और छियालीस हज़ार रेजिस्टेंस आप मान के चल सकते हो। अगर ये दोनों लेवल ब्रेक होते हैं, स्विंग बनता है, तो एक अच्छा मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि जरूरतमंद लोगों तक वीडियो आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।